नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी को ज़रूर दबाइए। दोस्तों, अधिकांश हिंदू घरों में तुलसी का पौधा अवश्य होता है। तुलसी घर के आंगन में लगाने की प्रथा हजारों साल पुरानी है। तुलसी को देवी का रूप भी माना जाता है। साथ ही मान्यता है कि तुलसी का पौधा घर में होने से घर वालों को बुरी नज़र से प्रभावित नहीं कर पाती कोई बुरी नज़र, और अन्य बुराइयां भी घर और घर वालों से दूर ही रहती है। दोस्तों, तुलसी हमारे सबके घरों में होती है, लेकिन हम तुलसी से जुड़ी कुछ ऐसी गलतियां कर देते हैं जिससे हमें उल्टा नुकसान होने लगता है। तुलसी का पौधा घर का वातावरण जो है उसे पूरी तरह से पवित्र और कीटाणुओं से मुक्त करता है। कभी-कभी किसी कारण से ये पौधा सूख जाता है, इसीलिए हमें इस पौधे को सूखने नहीं देना है। अगर सूख भी जाए तो ऐसे में इसे घर में नहीं रखना चाहिए, बल्कि इसे किसी पवित्र नदी में प्रवाहित करके घर में दूसरा तुलसी का पौधा लगा देना चाहिए। दोस्तों, सूखा हुआ तुलसी का पौधा घर में रखने से कई परिस्थितियों में अशुभ माना जाता है। इसके विपरीत परिणाम भी प्राप्त हो सकते हैं। दोस्तों, साथ ही घर की बरकत पर बुरा असर पड़ता है। इसी वजह से घर में हमेशा पूरी तरह स्वस्थ तुलसी का पौधा रखना चाहिए। दूसरा दोस्तों कि तुलसी का धार्मिक महत्व तो है, लेकिन विज्ञान के दृष्टिकोण से तुलसी एक औषधि भी है। दोस्तों, तुलसी को हमेशा एक पत्ती अगर रोज़ तुलसी की सेवन करें तो हमें कभी बुखार नहीं आएगा, तो इस तरह के सभी रोग हमसे सदा दूर रहेंगे। लेकिन तुलसी की पत्ती को खाते समय दोस्तों इसे चबाना नहीं है, इसे निगल लेना है, क्योंकि तुलसी के पत्ते में पारा नामक धातु होता है जो हमारे दांतों के लिए ठीक नहीं होता है। साथ ही आप तुलसी का पत्ता रोज़ नहीं तोड़ें, रोज़ यानी सप्ताह में सभी दिन तोड़ें, लेकिन रविवार के दिन भूल कर भी नहीं तोड़ें। इस दिन तोड़ने से दोस्तों आपको पाप लगता है तथा आपकी सारी पुण्य जो है वो नष्ट हो जाते हैं। तो दोस्तों ये कार्य जो है वो तुलसी के साथ भूल कर भी नहीं करना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप लोगों के लिए लाभदायक सिद्ध होगी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।